हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी को मेरे YouTube channel junior monitor में। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूं कि YouTube video के लिए viral tag कैसे ढूंढें। इससे क्या होगा दोस्तों कि आपके वीडियो का जो रीच है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाएगा और चैनल का ग्रोथ भी काफ़ी तेज़ी से होने लगेगा। दोस्तों, वीडियो को लास्ट तक देखिएगा और वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इसके लिए दोस्तों मैं आप लोगों को तीन ऐसे जगह बताऊँगा जहाँ से आप लोग viral tag ढूंढ सकते हैं। पहला नंबर पर जो है पहला नंबर पर जो आता है उसका नाम है यूट्यूब। आपको यूट्यूब में यहाँ पर आपको अपने वीडियो से रिलेटेड यहाँ पे टैग सर्च करना है। मान लीजिए यहाँ पर मैंने यूट्यूब वीडियो अपलोड कर, कैसे करें उस टॉपिक पर वीडियो बनाई है, तो यहाँ पर मैं सर्च कर लेता हूँ कि यूट्यूब वीडियो अपलोड कैसे करें। यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों, मैंने सर्च कर लिया। सर्च करने के बाद देख सकते हैं कि इस टॉपिक से रिलेटेड यहाँ पर बहुत सारे टैग आ चुके हैं। तो आपको क्या करना है, इसका एक स्क्रीनशॉट ले लेना है और स्क्रीनशॉट लेने के बाद आपको एक कॉपी में नोट कर लेना है। नोट कर नोट करने के बाद आपको बैक आ जाना है। बैक आने के बाद आपको जो दूसरा काम करना है वो है क्रोम ब्राउज़र को ओपन करना। यहाँ पर क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लिए। ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको सर्च बार में लिखना है rapid tags, rapid rapid tags लिख करके आपको सर्च कर देना है। सर्च करने के बाद यहाँ पर ऊपर में देख सकते हैं रैपिड tags लिखा हुआ आ गया है, इस पर आपको क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद यूज टूल्स फॉर फ्री पर क्लिक करना है और यहाँ पर आप लोगों को अपने वीडियो टॉपिक से रिलेटेड यहाँ पे टैग को सर्च करना है। यहाँ पर हम सर्च कर लेते हैं यूट्यूब वीडियो अपलोड कैसे करें। देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पर मैंने सर्च कर लिया। उसके बाद इंटर दबाते हैं। दबाने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं कि इस टॉपिक से रिलेटेड यहाँ पर भी बहुत सारे tags आ चुके हैं। ये सब जो टैग है वो काफ़ी ज़्यादा रैंक कर रहे हैं। तो आपको इसका एक स्क्रीनशॉट ले करके आपको कॉपी में नोट कर लेना है। नोट करने के बाद आपको बैक आ जाना है। बैक आने के बाद आपको तीसरा जो काम करना है वो है ट्यूबबडी एप्लीकेशन को ओपन करना। अगर ट्यूबबडी एप्लीकेशन आपके पास है तो अच्छी बात है, अगर नहीं है तो आपको प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लेना है। ये जो एप्लीकेशन है वो यूट्यूब का ही एप्लीकेशन है। यहाँ पर देख सकते हैं मेरा ट्यूबबडी है, इसको मैं ओपन कर लेता हूँ। ओपन करने के बाद देख सकते हैं यहाँ पे नीचे में लेफ्ट नीचे में राइट साइड कॉर्नर में आपको थ्री लाइन का ऑप्शन दिख रहा होगा, उस पर आपको क्लिक कर लेना है। यहाँ क्लिक करेंगे क्लिक करने के बाद आपको फर्स्ट नंबर में ही टैग एक्सप्लोरर का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर इस तो इस पर मैं क्लिक कर लूँगा। क्लिक करने के बाद आपको टैग पर क्लिक करना है और यहाँ पर आप लोग को वो टैग को लिखना है जो टैग आपने यूट्यूब से और रैपिड टैग से स्क्रीनशॉट लिया था। तो यहाँ पर चलिए एक मैं टैग को डाल देता हूँ, यूट्यूब वीडियो अपलोड कैसे करें। देख सकते हैं मैंने लिख लिया। इसके बाद सर्च कर देना है। सर्च करने के बाद देख सकते हैं यहाँ पे इससे रिलेटेड टैग आ चुके हैं। यहाँ पर देख सकते हैं सर्च वॉल्यूम इसका जो है वो काफ़ी लो है, कंपटीशन लेवल जो है वो हाई है, ओवरऑल फेयर है। लेकिन आपको क्या करना है, सर्च वॉल्यूम हाई होना चाहिए, कंपटीशन लेवल लो होना चाहिए और जो और ये ओवरऑल हो वो भी हाई होना चाहिए। अगर ये सही है तो आपको उस टैग को अपने यूट्यूब वीडियो टैग में ऐड करना है, अगर नहीं है तो आपको ये टैग नहीं डालना है। उसके बाद दूसरा टैग को उठाना है जो आपने स्क्रीनशॉट लिया था उससे, और इस तरह से आपको सभी टैग को चेक कर लेना है जिसका सर्च वॉल्यूम हाई हो और कंपटीशन लेवल लो हो और ओवरऑल हाई हो, तो आपको उस टैग को अपने वीडियो में ऐड करना है। इस तरह से अगर आप अपने वीडियो में टैग को ऐड करेंगे तो आपका जो वीडियो का जो रैंक है वो काफ़ी तेज़ी से होने लगेगा और आपका वीडियो सर्च में आने लगेगा। इस तरह से आपका वीडियो जो है वो वायरल हो जाएगा। तो दोस्तों ये ट्रिक आप लोगों को अगर पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि इस चैनल पर आप लोगों को इसी तरह से टिप्स और ट्रिक्स मिलती रहती है। तो चलिए मिलते हैं फिर से एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।